अगर आप कर रहे हैं एनायस से डियलेट सीट या किसी भी टीट एक्जाम की तैयारी तो अब आप मुझे इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लाटफॉर्म अनेकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है और अनेकैडम की भी कोशिस की है कि सर आज यहां पर यानेकी 5 दिसंबर को रिजल्ट आ जायेगा कल से बहुत सारे लोगों के यहां पर कमेंट्स आये हैं एनायस से डियलेट के रिजल्ट के बारे में आप लोगों ने यह बात यहां पर जानकारी देने की कोशिस की है मुझे तो दोस्तो लिंक को जब आप खोलते हैं तो इसको अपडेट कर दिया गया है यही रिजन है कि आपको यह लग रहा होगा कि रिजल्ट साथ अब यहाँ पर आ जाने वाली है या और भी कहीं कहीं से आपको ख़बर मिली होगी कि रिजल्ट यहाँ पर आने वाली है और बेसक इसमें कोई से पर शिर्दोमत नहीं है कि यहाँ पर अपडेट किया गया है यह आपको जानके इसलिए कि आ गया है कि आगे से किसी भी सेमेश्टर का रिजल्ट यही पर आएगा तो यह जो लिंक है आपका यह अब इसी लिंक पे आगे का भी रिजल्ट आएगा लेकिन अभी अगर तो आपको आगे का भी result देखेगा। लेकिन अधिकारिक तौर पर किसी भी प्रकार की result की घोषना नहीं की गई है। इसकी कोई धिकारिक घोषना नहीं है। अगर हम newspaper का भी रुख करें और जानने की कोशिश करें। तो NIS के 10th और 12th exam के result को ये कहा जा रहा है कि इस week में आएंगे तो इस news को अगर आप देखिएगा तो 10th और 12th के result के बारे में यहां पर कहा गिया है कि इस week में जो है नतीजे जो है website पर जादी कर दिये जाएंगे DL8 के बारे में नहीं कहा गिया है हलांकि अपडेट आई है और इस प्रकार की जो enrollment number date of birth डालने का ये पूरा portal चेंज कर दिया गिया है और last updated यानि की 4 December 2018 कल का यहां पर last updated है तो इसलिए आप लोगों को यहां पर ये चीजे काफी महतपुर्ण आपको जान लेनी चाहिए कि ठीक है मतलब ऐसा कोई fix नहीं है कि result आज आने वाली है इसी कोई बात नहीं है आज आती है तो अच्छी बात है जैसे रिजल्ट आएगी आप लोग देखी लेंगे उसमें कोई दोमत नहीं है लेकिन इसकी कोई अधिकारिक सूचना नहीं है अभी तक कि इसकी result निकलेगी ही तो यह मैं fact बस आप लोग के सामने बता रहेंगे या लगातार question आप लोग यहाँ पर कर रहें तो ऐसी कोई अधिकारिक सूचना नहीं है अगर वो direct result निकाल देते हैं तो अच्छी बात है result हमें पता चल जाएगी अगर नहीं भी निकलता है तो इसमें कोई यह नहीं है कि कोई date fail होने वाली बात नहीं है ऐसे भी NIS में चीज़ें delay होती है तो अभी उन्होंने website का रूप बनाया है उमीद है कि जल से जल वह website पर upload कर दे और समय भी बहुत हो गया है अब यहाँ पर December चल रहा है तो जैसे ही result आएगी आप लोग देख लेंगे लेकिन ऐसा नहीं है कि बहुत लोगों कि आज इतने बज़े निकलेगा आज इतने बज़े निकलेगा इसी कोई घोसना नहीं हुए आप लोग किसी भ्रहम में ना रहें जितने भी बज़े निकल तो कोई notice आएगा तो ठीक है ने तो उससे पहले निकल जाता है तो वह भी अच्छी बात है एक गंटा में भी निकल जाता है तो अच्छी बात है लेकिन कोई घोसना नहीं है तो इस प्रकार का fact यही है तो result निकलता है तो अच्छी बात है हाँ website को बदली गई तो obviously यहाँ पर जो है result आपका यहीं पर आएगा क्योंकि यहाँ पर यह पूरा पूरी आपको result section ही बना दिया गया है 2017 सेशन का तो इसमें अब सारा result आगे भी even second year में भी इसमें result आने की ही संभावना है यहीं link है इसको link को खोल कर आप देख सकते हैं और result आप उसके बाद जब आएग तो यही एक proper link है जो कि आपको यहाँ पर DL8 के website से जो चौथा link है इसी को बनाए गया है तो इसी को result आएगा तो इसी का नाम change किया जाएगा यह आपको उपर में डाला जाएगा कुछ इसा किया जाएगा या teacher login के अंदर भी डाला जाएगा जहां से कि आप देख दोस्तों यही fact है मिलते रहेंगे आप लोगों से नई वीडियो में मेरी यही सुब कामना है कि हमारे जितने भी सिक्षक बंदू है सब काफी बहतरीन marks यहाँ पर लेकर आए और पुरी उमीद है कि सब लोग काफी बहतरीन marks लेकर आएंगे मिलेंगे एक बार फिर से all the best मि नहीं वीडियो में बबाए जैहिन